राधे। प्रश्न किया है कि भगवान का नाम लेते हुए गुरु का ध्यान कर सकते हैं क्या? हाँ, कर सकते हो। केवल गुरु की भक्ति से भी भगवत प्राप्ति होती है, अथवा भगवान प्लस गुरु को एक साथ एक कक्षा में मानकर भक्ति करने से भी भगवत प्राप्ति होती है। केवल भगवान की भक्ति नहीं होती। तो गुरु का ध्यान करो और भगवान की भावना रखो और भगवान का भी ध्यान करने का अभ्यास करो, क्योंकि लीलाएं जब आप गाएंगे श्री कृष्ण की तो लीलाओं में भगवान का ध्यान करना पड़ेगा। बाल लीलाएं हैं, अनेक प्रकार की ऐसी लीलाएं हैं, इसलिए अभ्यास करना चाहिए। राधा कृष्ण के ध्यान करने का फोटो रख लो एक, उस फोटो को देखो और फिर आंख बंद करके उसी प्रकार का बनाओ, फिर फोटो देख लो, फिर बनाओ। ऐसे ही 10-20 दिन, महीने, 2 महीने अभ्यास करने से रूप ध्यान बनने लगेगा। कोई घबराने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर हमेशा भी आप गुरु का ही रूप ध्यान करें तो भी भगवान को और खुशी होती है, वो नाराज नहीं होंगे।